Hello friends, welcome to my channel. तो आइए आज मैं आपको बड़ी अलमारी का कवर बनाना बताऊंगी, इस कटिंग और सिलाई करना मैं आपको purani Sadi से बताऊंगी। ये देखिए, इसकी हाइट कम से कम सात फीट की हमारी अलमारी है। ये देख सकते हैं, देखिए हमारी purani Sadi है, ये हमारा रिजेक्ट हो गया। मैं इसी साड़ी से आपको बनाऊंगी। आपको लगभग डेढ़ साड़ी के आसपास लग जाएगी हमारी एक साड़ी। मैं आपको बताती हूँ कि इसको सबसे पहले आपको नाप कैसे लेना है। तो ये देखिए, ये सबसे पहले हम अपने अलमारी का आगे वाले पार्ट्स का कवर बनाएंगे, जो ये हमारा गेट है। तो ये देखिए, हमें इसको आंचल के तरफ से ले लेना है, जो हमारा आंचल का पार्ट्स होता है आंचल के साइड से। ये हमारा आंचल है, हम इधर से इसकी ले लेंगे इस तरीके से। देखिए, आपको यहाँ से ऐसे माप लेना है और आपको नीचे तक का माप लेना है। ये देखिए, इसकी चौड़ाई हमारा पूरा कंप्लीट है। इसकी चौड़ाई में हमें कोई कमी नहीं करना है, क्योंकि हमारा अलमारी बहुत चौड़ा है। अगर आपका अलमारी कम है तो आप इसे कम भी कर सकते हैं साइड से कपड़ा काट के। ऊपर से हम एक इंच फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। एक इंच ज़्यादा हमें सिलाई से कपड़ा ले लेना है। इसकी लंबाई आपको देखिए इस तरीके से माप लेना है। इस तरीके से आप यहाँ से ऐसे पकड़ के फिर यहाँ माप लेते जाएंगे। ये देखिए, और नीचे से कम से कम आपको आठ नौ इंच का फ्रिल बनेगा। आप चाहे तो दस इंच का भी फ्रिल बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैं फ्रिल बनाने के लिए मैं आपको इंची टेप से माप के दिखाती हूँ कि आपको यहाँ से लंबाई इस तरीके से पकड़ना है और नीचे से आपको इस तरीके से आठ नौ या दस इंच का माप लेके, वैसे आप एक बीता भी आप बीते से भी माप सकते हैं, आप इंची टेप से भी माप सकते हैं। फिर उतना कम आपको यहाँ से कटिंग कर लेना है। ये देखिए, उसमें जब हम फ्रिल लगाएंगे तो हमारी इसका लंबाई कंप्लीट हो जाएगा। मैं बहुत आसान तरीके से आपको बताऊंगी इसका बनाने के लिए। अगर आपको बिल्कुल भी सिलाई नहीं आती तो भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए, हमारा इतना छोटा है, ये इतना फ्रिल लगा के इसको बड़ा कर लेंगे। अब इसको हम इस तरीके से देखिए, चौड़ाई हमारा एकदम बराबर है, बिल्कुल भी बड़ा नहीं है। तो हम इस साड़ी को इस तरीके से बीच से फोल्ड करके मैं आपको एक बार फिर से दिखाती हूँ कि देखिए हमारी ये साड़ी है। इस साड़ी को हम ऐसे ही इस तरीके से बीचों बीच फोल्ड करेंगे और उसके बाद हमें यहाँ से इसके बीचों बीच कट कर लेना है। ये देखिए, यहाँ से हम इसको इस तरीके से कट करेंगे। आप चाहे तो कैंची से भी काट सकते हैं, लेकिन आपको बिल्कुल सीधा ही कटिंग करना है, बिल्कुल भी टेढ़ा सिलाई कटिंग नहीं करना है। और जो हमारा आंचल वाला लेस वाला पार्ट्स है, इसको हम बीच में कर लेंगे। ये देखिए, तो इसको हमें इस तरीके से कर लेना है। जो हमारा नीचे वाला पार्ट्स है तो नीचे भी हमारा लेस आ जाएगा, इस तरीके से हम कर लेंगे तो। और इसका इस इधर से देखिए लेस इधर से आ गया ऐसे, तो इसका लुक हमारा बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो ये हमारे आगे वाले पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। अभी जो बाकी हमारा साड़ी बच गया, इस साड़ी से हम इसका दोनों साइड से और ऊपर का कवर बनाएंगे। तो आइए हम इसका माप लेते हैं। तो ये देखिए, आपको इसके अलमारी के जितना आपका अलमारी चौड़ा है, हम इसके चौड़ाई का माप ले लेंगे यहाँ इस किनारे से लेके पूरा इस किनारे तक। आपको बस एक इंच ही ज़्यादा लेना है चौड़ाई से, जितना आपकी अलमारी चौड़ा है उससे एक इंच ज़्यादा ले लेंगे सिलाई के लिए। इसके बाद आपको यहाँ से इस तरीके से कट कर लेना है। ये पूरी साड़ी को हम ऐसे फाड़ के और यहाँ से अलग कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ से हम अलग कर लेंगे। अब ये देखिए हमारी कटिंग हो चुकी है। ये हमारी चौड़ाई कंप्लीट है। अब मैं आपको इसको डाल के दिखाती हूँ कि आपको डालना कैसे है। मैंने इसकी चौड़ाई भर कहीं लिया, आपको लंबाई के माप इस तरीके से लेना है। आपको अलमारी पे इस तरीके से डाल लेना है। देखिए ये देखिए, इसको हम नीचे तक का माप ले लेंगे। यहाँ से आप जितना बड़ा रखना चाहते हैं वहाँ से भी अपना माप ले लीजिए, लेकिन आपको बिल्कुल ज़मीन के बराबर नहीं रखना है। आप अपने फर्श के बराबर रखेंगे तो आपका झाड़ू पोछा करते समय नीचे से उसमें टच होता रहेगा। आपको कम से कम नीचे से दो अंगुल ऊंचा ही रखना है। ये देखिए, दो अंगुल का मतलब जैसे कि हो गया लगभग दो इंच। ये देखिए, अब यहाँ ही हमारा कम है तो इसमें हम इसी साड़ी में जो हमारा कपड़ा बचा है थोड़ा सा, हम इसी में इसे इसको ज्वाइन करके यहाँ से इस, इसकी चौड़ाई कम, ये देखिए थोड़ा सा कपड़ा कम है तो हम उधर से भी जोड़ के बराबर कर लेंगे। और इतना ही चौड़ा और यहाँ से नीचे तक की लंबाई के माप लेके ये देखिए इस तरीके से, और हमें इसकी कटिंग कर लेना है। हम इसको उसमें जोड़ कर लंबा पट्टी तैयार कर लेंगे। उसमें हमारा ऊपर का और दोनों साइड से कवर तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस पर सिलाई करके इसको जोड़ लेते हैं। अब जो हमारा पीछे वाला कवर है तो इसके लिए हमारा साड़ी नहीं बचा है, तो ये मैं दूसरे साड़ी से इसके पीछे वाले का कवर बनाएंगे। तो ये देखिए, पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारा थोड़ा सा कपड़ा बचा था इसमें से हम आगे वाले कवर के लिए फ्रिल निकाल लेते हैं। तो आपने जहाँ तक आप चाहें तो इस पर गोदरेज में टिक भी लगा सकते हैं, वो जहाँ से आप इसकी लंबाई काटेंगे। फिर ऐसे नाप करके और इसे जितना आपका फ्रिल चाहिए लंबा, आप उतना इसको फ्रिल कर लिए काट लीजिए। आपको बता दूं कि आपका कपड़ा कितना होना चाहिए। तो देखिए ये हमारा थोड़ा सा कम है अभी, हमारा कपड़े कम से कम तीन गुना चाहिए फ्रिल के लिए, तब जाके फ्रिल सही बनेगा। अगर आपके पास कपड़ा कम है तो आप इसमें कम भी चुन्नट लगा सकते हैं, लेकिन जितना ज़्यादा चुन्नट लगाएंगे उतना सही रहता है। तो देखिए मेरा दूसरा टुकड़ा है ये, जिसे हम पीछे वाला कवर करेंगे। तो इसकी चौड़ाई हमारे जितने आगे का है उतना ही हमारा पीछे भी चौड़ा है। तो हम इस तरीके से आगे की चौड़ाई का माप ले लेंगे उसकी लंबाई का, क्योंकि इतना ही लंबा हमें पीछे वाला भी रखना है। तो इस तरीके से हम इसको पीछे वाले पे जो इस साइड में है तो हम उस पर रख के और सील के पीछे की तरफ पलट देंगे, तो हमारे पीछे का भी कवर हो जाएगा। अब आइए आपको मैं बताती हूँ कि इसको सिलना कैसे है। ये देखिए जो हमारे सबसे आगे वाला कवर है, देख सकते हैं आप, इसको हमें इस तरीके से रख के हमारा लेस वाला पट्टी बीच में करना है और नीचे वाला भी लेस नीचे आएगा, फिर इसमें हम फ्रिल लगाएंगे। तो आइए मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए हमारे मशीन पे हम आ गए। अभी जो हमारा ये आगे वाला पार्ट्स है जिसमें हमें फ्रिल बनाना है, तो इसको हम इस तरीके से एक कर लेंगे। और ये जो हमारा लेस है नीचे, तो इस लेस को हम इस तरीके से उल्टा रख लेना है। ये देखिए इसको हम उल्टा कर लेंगे। और जो हमारा फ्रिल वाला कपड़ा था, ये देख सकते हैं आप, हम इसको इसके ऊपर से रख के, ये देखिए, और इस तरीके से रख के हमें इसमें फ्रिल बनाना है।
अब यहाँ से हम थोड़ा सा सिलाई कर लेंगे आधा इंच। इसके बाद हम इस कपड़े को इसके ऊपर रख लेते हैं ताकि हमारा कपड़ा लटकता रहेगा तो हमें फ्रिल बनाने में प्रॉब्लम होगी। अब एकदम हम आसानी से फ्रिल बना सकते हैं। अब इसमें हम छोटा छोटा चुन्नट ऐसे लगाते जाएंगे और इस पर सिलाई करते जाएंगे। ये देखिए, आपको ये सिलाई बहुत ही सावधानी से करना है क्योंकि चुन्नट अगर आपके तिरछा उरछा लग जाएगा तो आपका फ्रिल तिरछा बन जाएगा। आप ये बिल्कुल सीधा सिलाई करेंगे, इस पर चुन्नट एक एक दो दो प्लेट बनाते जाएंगे, उस पर सिलाई करते जाएंगे तो आपका कपड़ा बिल्कुल सीधा जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से मैं भी कम से कम एक बार में दो प्लेट बना के फिर इस पर सिलाई कर रही हूँ। अगर आपसे दो प्लेट नहीं बनता है, आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, दो या तीन प्लेट या सिंगल प्लेट भी देकर उस पर सिलाई कर सकते हैं। ये हमारा रिजेक्टेड साड़ी है जिसको हम कुछ दिन तो पहन चुके हैं लेकिन हमारा रिजेक्ट हो गया है तो मैं इसी साड़ी से बना रही हूँ। अगर आपको एक बार में समझ नहीं आता है तो प्लीज़ आप वीडियो को दोबारा देखें, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। अगर फिर भी आप कहीं समझ नहीं पाते हैं तो आप मेरे पास कमेंट कीजिए, मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी। हम इसी तरीके से इस पूरे कपड़े प्लेट दे देंगे। ये देखिए, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये देखिए हमारा चुन्नट कंप्लीट हो रहा है, अब हमारा चुन्नट बन चुका है। अब यहाँ से हम थोड़ा सा इसको आधा इंच बाहर करके फिर इसकी कटिंग कर लेंगे। और हम ये देखिए हमारा जो आगे वाला पार्ट है तो हम इस पर थोड़ा सा आगे वाला सिलाई करके इस तरीके से इस पर सिलाई कर लेंगे ताकि हमारे ऐसे इसमें धागा ना निकले। तो देखिए हमारी सिलाई कंप्लीट हो गया, ये हमारा फ्रिल बन चुका है, देख सकते हैं आप। ये देखिए कितना सुंदर फ्रिल बन गया। हम इसी तरीके से दूसरे वाले में बनाना है। ये हमारा फ्रिल एकदम एक बराबर बना है, देख सकते हैं आप। तो ये जो हमारा दूसरा वाला भी पार्ट है तो ये हमारा लेस वाला जो हमें इसे को नीचे ही करना है। तो हमें इसको इस तरीके से देखिए कि ये हमारा जो आगे बीच में आएगा तो हमें उसकी सिलाई कर लेना है। आप इस पर रख के देख लेंगे एक बार। ये देखिए मैं आपको रख के दिखाती हूँ। आप इस पर एक बार रख के देख लेंगे कि आपका सीधा उल्टा किधर से आ रहा है, फिर आप उल्टे साइड में इस तरह फोल्ड करके इस पर सिलाई कर लेंगे इसकी चौड़ाई के साइड में।
आप वीडियो को ध्यान से देखिए। अभी देखिए हमारी सिलाई हो चुकी है। अब फिर से हम इसको इसके ऊपर से ही रख के, मैं आपको पिछले वीडियो में बताई थी कि आपको लेस वाले पार्ट्स को उल्टा इस पर उल्टा कर लेना है, लेस नीचे हो जाएगा। ये देखिए, अब हमें इसके ऊपर से फ्रिल बना लेना है। तो ये देखिए हमारा दोनों में फ्रिल बन चुका है, हमारा फ्रिल एकदम एक बराबर बना है। अब आप सोच रहे हो कि दोनों लेस एक पास कैसे आ गए, तो मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि देखिए हमारा साड़ी इस तरीके से था। ये हमारा आंचल वाला पार्ट्स मैंने आपको स्टार्टिंग बताई थी कि आपको अपने आंचल वाले पार्ट से ही बनाना है। तो देखिए आंचल में हमारा इस तरीके से लेस होता है, नीचे भी और दोनों साइड से भी। तो हम इस साड़ी को इस तरीके से बीच से कट कर लेंगे। ये देखिए बीच से हमारा कट हो चुका है और मैंने फ्रिल तो बना लिया था, आप किसी भी साइड से फ्रिल बना सकते हैं। फिर इसको उठा कर हम इस किनारे रख देंगे तो हमारा लोस लेस दोनों बीच में आ जाएगा। आपको लेस को बिल्कुल भी सिलाई नहीं तोड़ना है, जैसे है वैसे उसको छोड़ दीजिए। बस आप कपड़ा उधर से उठा के इस किनारे रख देना है। अब ये जो हमारा दोनों साइड से और ऊपर का मैंने कवर मापा था उसको मैंने जोड़ के इसमें लंबा पट्टी तैयार कर लिया है। और ये देखिए आपको इसको बिल्कुल आधा आधा पकड़ लेना है दोनों साइड से ऊपर वाले पार्ट्स को। इस कवर को हम इस तरीके से माप लेंगे और दोनों को आधा आधा करके जो हमारा बीच में सेंटर आएगा हम बीच में थोड़ा सा ऐसे क्रॉस कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं आपको बता दूं कि इसको आपको रखना कैसे है। तो ये जो हमारा आगे वाला पार्ट्स है इसके हम चार अंगुल ऐसे माप लेंगे और इसके ऊपर हम इस तरीके से इसको रख के चार इंच हमारे आगे वाला पार्ट डबल कर लेना है। ये देखिए मैं आपको बता दूं एक बार इसको इस तरीके से, आप चाहे तो तीन अंगुल भी कर सकते हैं, चाहे तो चार छः अंगुल भी चढ़ा सकते हैं, पर चार अंगुल बहुत होता है, चार अंगुल ज़्यादा मत चढ़ाइए, तीन या चार अंगुल चढ़ाइए। उसके बाद इस दोनों के बीचों बीच हम पकड़ के ये देखिए इसके ऊपर से हम रख लेंगे और सीधा साइड हमारा नीचे रहेगा ताकि हम जब सिलाई कर देंगे तो हमारा उल्टे साइड में आ जाएगा। तो ये देखिए हमारा दोनों सीधा सीधा पार्ट से एक तरफ से हो गया और जो हमारा ऊपर वाला पार्ट है तो उल्टा है। अब हम इसको यहाँ से लेके और यहाँ तक की सिलाई कर लेंगे। मैं आपको सुई से सिल्क बताती हूँ कि आपको यहाँ से और यहाँ तक की सिलाई करना है। देखिए केवल आपको आगे वाले पार्ट्स पे सिलाई करना है। देख सकते हैं मेरा इतना ही चढ़ा हुआ है, आप पास से देख लीजिए कि आप। और उसके बाद हमें बीच सेंटर बना लेंगे। आपको बीच से ही रखना है इस कवर को, दोनों साइड आपका कपड़ा एकदम एक बराबर बचा रहेगा। फिर हम यहाँ से इसकी सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, पर आपको सिलाई मशीन से करनी है क्योंकि हमारा सिलाई मजबूत होना चाहिए। अगर आपके पास सिलाई मशीन नहीं तो आप हाथ से ही सिलाई मजबूत कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने मशीन से इस पर सिलाई किया है, हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम चौक की सहायता से यहाँ पे टिक लगा लेंगे। ये देखिए, क्योंकि हमारा पीछे वाला भी कवर इसमें जोड़ना है तो हम यहाँ से इसको टिक लगा लेंगे ऐसे, ताकि हमारे बीच बीच का सेंटर हो जाएगा और हमारा कवर तिरछा नहीं होगा।
अब इसको हम इस तरीके से, मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा सीधा हो गया है। अब हम पीछे वाले पार्ट्स को इस तरह की सिलाई करेंगे। ये देखिए, ये जो हमारा आगे वाला पार्ट है, मैं जस्ट उसके सामने इस किनारे पे पीछे वाले की भी जोड़ लेना है। अब हम इसके ऊपर से इस तरीके से रख देंगे जहाँ से मैंने टिक लगाया है, और उसी टिक पे हम इस तरीके से इस पर सिलाई कर लेंगे। और ये जो दो इंच मैंने बीच में कपड़ा चढ़ा लिया था, आपको बीच में एक प्लेट दे देना है यहाँ पे। यहाँ से आप सिलते जाएंगे, अगर आपके बीच में कपड़ा ज़्यादा होता है तो बीच में एक प्लेट दे दीजिए। तो देखिए हमारे पीछे वाला सिलाई हो चुका है, ये देख सकते हैं मैंने इस पर सिलाई कर लिया है। अब मैं आपको बता दूं कि इसको आपको सिलना कैसे है। तो हमारा आगे वाला और पीछे वाला पार्ट्स जुड़ चुका है और ये मैंने छोटी छोटी छः इसमें डोरियाँ बना ली हैं। आप ये चाहें तो नहीं भी लगाएंगे तो भी काम चलेगा, इसे कोई ज़रूरत नहीं लगाने की, पर मैं फिर भी लगा दे रही हूँ, थोड़ा अच्छा लगता है डेकोरेट करने के लिए। इसमें सुंदर सुंदर फुदेना लटका होता है तो बहुत सुंदर लगता है। अगर आप ज़रूरत पड़ता है कहीं आने जाने पर, कहीं आप जा रहे हैं तो इसको बांध भी सकते हैं। हम इसको इस तरीके से एक इस पर तीन इस किनारे और तीन उस किनारे, दोनों में तीन तीन दोनों साइड से लगा लेंगे, सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं आपको बता दूं कि आपको सिलना कैसे है। तो जो हमारा दोनों साइड वाला पार्ट्स है, ये देखिए, ये देखिए आपको यहीं से घुमा लेना है, इसको कहीं नहीं ले जाना है। बस जहाँ से आपका सिला हुआ कपड़ा है, ध्यान से आप देखिए कि जो हमारा यहाँ से जुड़ा हुआ है ये, हम इसको यहीं से इसको घुमा के और आपको यहाँ से इसे सीधा करते जाना है इस कपड़े को, और इस कपड़े पे सिलाई आपको लगा लेनी है। ये देखिए आप इस किनारे पे सिलाई लगा लेंगे, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक पूरा नीचे तक का। और ठीक इसी तरीके से आपको दूसरे साइड में भी, ये देखिए इसी ये हमारा हवा से उड़ जा रहा है, थोड़ा सा हवा चल रहा है बाहर, और हमें ठीक इसी जगह से इसको यहाँ से ऐसे घुमा लेना है और इसके बाद हमें इसी के ऊपर सिलाई करते जाना है। ये देखिए हम इसको एकदम सीधा इस पर सिलाई करके इसको जोड़ लेंगे। ये आपको ध्यान रखना कि जो हमारी दो साइड वाली पट्टी थी, हमारा वही साइड वाला पट्टी है, और आगे का ये और पीछे का पार्ट्स उधर है, देखिए पिंक वाला है। और ये जो हमारा कपड़ा है, हमें इसी वाले के किनारे पे हमें पीछे वाले पार्ट्स की सिलाई कर लेनी है। तो आपको ध्यान से देखना है, बहुत ध्यान से देखें तो आपका कवर यहीं से बिगड़ जाएगा। हमें जहाँ से पीछे वाला जुड़ा था, हमें इसके ऊपर से जस्ट यहीं से इसको घुमा लेना है। देखिए मैं आपको बहुत अच्छे से कोशिश कर रही हूँ समझाने के लिए, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
ये देखिए, इसको आपको सीधा करते जाना है और इस किनारे पे पीछे वाले में जोड़ लेना है। इसको आपको नीचे तक का पूरा कंप्लीट सिलाई कर लेना है। ये देखिए, अब इसके उसी तरीके से दूसरे साइड में भी आपको सिलाई कर लेना है। आपका ये कवर चारों तरफ से बंद हो जाएगा, सिर्फ आगे वाल के साइड में बीच में खुला रहेगा। ये देखिए, ये हमारा पीछे के दोनों साइड से इसमें साइड वाले में जुड़ जाएगा। तो हम इस पर सिलाई कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मैं आपको एक बार बता दूँ कि आपको इस वाले पे सिलाई करना है, फिर इस वाले पे सिलाई करना है। उसके बाद आपको पीछे वाले पार्ट्स की भी सिलाई कर लेनी है। इन दोनों को जोड़ लेंगे। ये आपका सिर्फ कपड़ा दो दो ही आएगा, डबल डबल कपड़ा होगा। अभी देखिए हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा सिल गया है, चारों तरफ से हमारा बंद है, सिर्फ हमारा आगे से खुला है। तो आपको इसको लगाने के लिए सबसे पहले पीछे वाले के कवर को आपको सीधा कर लेना है। ये देखिए, और ये जो हमारा पीछे वाला है, आपको अपने पीछे वाले पार्ट्स को इस तरीके से पकड़ना है। ये देखिए, बहुत आसान तरीके से कवर लग जाएगा। अभी देखिए, आपको इस तरीके से पीछे के साइड में इसको रख देना है पूरे अलमारी के ऊपर, और आपको इसको धीरे धीरे पीछे के साइड में गिरा लेना है। मैं आपको दिखाती हूँ, हमारा ये अलमारी बहुत बड़ा है, इसका चौड़ाई भी बहुत ज़्यादा है। अब इसको हम यहाँ से धीरे धीरे पकड़ के खींच के, ये देखिए कितना चौड़ा है, हमारा हाथ नहीं पहुँच रहा है वहाँ पे। और इसको गिराएंगे तो शर्ट से नीचे गिर जाएगा। देखिए हमारा कवर कितना आराम से लग चुका है। ये देखिए, हम इसको बराबर कर लेंगे। अगर आपके पास कोई मोटा तौलिया वौलिया तो आप इसके ऊपर से डाल सकते हैं, क्योंकि साड़ी हमारा थोड़ा सा पतला है। आप चाहे तो इसके ऊपर इस वाले पे थोड़ा मोटा कपड़ा भी डाल सकते हैं कि वज़न से आपका जल्दी कवर इधर उधर खिसकेगा नहीं और अच्छे से बैठा रहेगा। ये देखिए, जो हमारा पुदीना लटका हुआ है, आप इसको बांधे या ना बांधे कितना अच्छे सटा हुआ है। अगर आप चाहें तो एक नीचे एक गांठ लगा सकते हैं। ये देखिए, नीचे वाले में सिर्फ आप एक गांठ लगा सकते हैं, नहीं तो उसको भी मत लगाइए, वैसे ही छोड़ दीजिए। अगर आपके पास शीशे वाली अलमारी है तो मैंने उसका वीडियो बहुत अच्छे तरीके से बताया है। आपको उस वीडियो का लिंक मैंने आपको उसके डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से टच करके अपने शीशे वाले अलमारी कवर बना सकते हैं। इस हमारे अलमारी में शीशा नहीं था, इसलिए मैंने इस, इस तरीके से बनाया है। ये देखिए कितना आराम से कवर लगा रहे, खुल जाएगा। आप खोलने के लिए, इसको बंद करने के लिए थोड़ा सा ऊपर हाथ लगा के फिर खोलेंगे तो एकदम आसानी से खुल जाएगा, बंद हो जाएगा। अब ये देखिए कुल नीचे एक गांठ लगा कितना आराम से सट गया है। पीछे आप इसमें तौलिया डाल देंगे ऊपर से तो ऐसे नीचे की तरफ खिसकेगा नहीं। ये देखिए हमारा कवर बनकर तैयार हो गया। वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए सबसे ऊपर का पार्ट से हमारा अलमारी का सबसे ऊपर वाला हिस्सा मैं आपको दिखा रही हूँ कितना चौड़ा है। ये बहुत हमारी बड़ी अलमारी है। ये देखिए कितना सुंदर कवर बनकर तैयार हो गया है।
वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए प्लीज़। अपने दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिए। ये देखिए, आप हमारा वीडियो उसी के पास भेजें जिसको हमारी वीडियो की ज़रूरत हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।